Hello and Welcome Everyone High Tech Horticulture का हमारा Next Topic है High Tech Field Preparation and Planting Methods Basically क्या है कि High Tech Horticulture में हम Field का Preparation किस तरीके से करेंगे अब Field Preparation में हमें सबसे ज़्यादा फोकस करना है Soil के Management पे और जिस मीडिया को अपन यूज कर रहे हैं Plants को Grow करवाने के लिए वो मीडिया किस तरीके का होना चाहिए और Planting Methods क्या क्या हो सकते हैं अगर हम उसको एक Particular Greenhouse Structure में Plants को लगा रहे हैं तो किस तरीके से लगाएंगे और बाहर Field में लगा रहे हैं तो किस तरीके से लगाएंगे तो High Tech Field Preparation में हम जो Soil या फिर Media यूज कर रहे हैं वो Basically उसकी Physical और Chemical Properties जो है वो एकदम Accurate होनी चाहिए और वो Physical और Chemical Properties जो है वो Normal Field Soil की तुलना में थोड़ी से Different होती है एक अच्छे Media में अच्छी Physical Properties होनी चाहिए जैसे कि उसकी Water Holding Capacity अच्छी होनी चाहिए पोरोसिटी अच्छी होनी चाहिए अब ये बात है कि जब हम किसी भी High Tech Field का Preparation कर रहे है तो कुछ भी चीज बहुत ज़ादा या बहुत कम नहीं होनी चाहिए अगर बहुत ज़ादा Water Holding Capacity होगी पर्टिकुलर मीडियम की तो क्या होगा ड्रेनेस प्रॉपर नहीं हो पाएगा बहुत ज़ादा पोरोसिटी होगी तो भी जो एरिसन है वो Water Molecules के बहुत ज़ादा इकठे हो जाने के कारण एफेक्ट होगा तो इसी तरीके से जो मीडियम हम यूज कर रहे है वो Weldrend होना चाहिए उसकी अच्छी Water Holding Capacity होनी चाहिए जो मीडियम है वो बहुत ज़ादा Compact नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर वो बहुत ज़ादा Compact होगा बहुत ज़ादा Tight होगा तो Root जो है वो बहुत ज़ादा Growth नहीं कर पाएंगे और Root जो है उस मीडियम को Penetrate करके अपनी Growth को Proper तरीके से नहीं कर पाएंगी बहुत ज़ादा Porous Medium भी नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर बहुत ज़ादा Porous Medium हुआ तो उसकी Water Holding Capacity और Nutrient Holding Capacity जो है वो Effect होगी जिससे Ultimately Plant की Growth और Development की उपर Effect पड़ेगा अब Particular Medium जो है उसकी pH जो है वो बहुत कम भी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़ादा भी नहीं होनी चाहिए क्योंकि अगर Media की pH कम होगी तो Different Micronutrients जैसे Iron, Zinc, Magnes और Copper की Toxicity देखने को मिलेगी और अगर ये pH जो है वो काफी ज़ादा हो जाएगी तो Micronutrients की Deficiency देखने को मिलेगी इसलिए एक Proper जो pH, Ideal pH है वो Maintain होनी चाहिए जिस भी Media को हम यूज कर रहे है पर फिर भी अगर एक High pH वाले Media को यूज किया जा रहा है तो उसमें Different Amendments डालके जैसे Sulfur और Gypsum जैसे Amendments को डालकर हम उसकी pH को Maintain कर सकते हैं इसी तरीके से अगर बहुत कम pH है तो उसको Different Amendments जैसे Lime और Dolomite डालकर उसको Balance किया जा सकता है इसी तरीके से Media जो Particular हम ले रहे हैं उसमें कौन-कौन से Ingredients होने चाहिए कौन से Mix होने चाहिए जैसे Commercially Available जो Media है जिसकी हमने Previous Lectures में भी डिसकस किया है कि सबसे ज़्यादा Cocoa Pit को और Sphagnum Mose को यूज किया जाता है क्योंकि इनकी Water Holding Capacity और Porosity काफी अच्छी होती है इसमें Basically Vermiculite और Perlite जैसे Substances को या Media Ingredients को Mix किया जाता है इसके अलावा Available Materials में Sand, Bread, Soil, Common Manure, Composed Rice Husk इन सबको भी यूज कर सकते हैं इसके अलावा बात आती है कि जब हम Soil को Manage कर रहे हैं या Field की Preparation कर रहे हैं तो Soil में पहले से Present जो Pest है जो Different Bacteria, Fungus या निमेटोर हो सकते हैं उसको किस तरीके से Kill किया जा सकता है तो इसमें सबसे Important है कि Soil का Solarization कर देना चाहिए Soil का Solarization का मतलब हुआ कि उसको एक Particular Heat तक गरम किया जाए Soil को या फिर Sunlight जो है उसकी Presence में उसको जब Heating मिलेगी तो ये सारे जो Harmful Micro Organism है वो Kill हो जाएंगे तो Soil Treatment करने के यहां पर चार Basic से Method है Soil Solarization किया जा सकता है Soil Pasturization किया जा सकता है Soil Fumigation किया जा सकता है या फिर Different Fungicides या Chemicals के तुरू Soil को Treat किया जा सकता है अब हम डिसकुस करते हैं High Tech Planting Methods कोन से है तो Horticultural Crops की Planting करने के लिए हमें सबसे Important जो बात ध्यान में रखनी है वो रखनी है कि Soil जो है वो Disinfected होनी चाहिए यानि कि उसमें किसी तरीके के Micro Organism का Infection नहीं होना चाहिए और Media जो है वो हमारा Pure हो Disinfected हो Field Purpose के लिए जब हम Use करेंगे जब हम Plants को Grow करेंगे तो Different जो Beds है Crops के Coding जैसे Broadries and Furrow Beds बनाएंगे या फिर Flat Bed या फिर Ring Bed वो Crop to Crop के Requirement के उपर Depend करेगा उसके अलावा वहाँ पर Drip Erigation System होगा जिसके एक Particular Layout बनी होगी बनी होनी चाहिए उसके अलावा Plastic Mulches को Use किया जाना चाहिए जिससे की जो Weed है उसकी Growth कम हो और उसके अलावा पानी को भी Save किया जा सके बहुत जादा मात्रा में पानी जो है वो Waste ना हो इसके अलावा Mulches Bed should be Holded at the time of Planting Planting के समय ही उसको Hold किया जाना चाहिए और जो Seedlings है उसकी एक Appropriate Fertilizers और Water का Application करके उसकी Zermination को Ensure करना चाहिए जबकि अगर हम Planting Method की Greenhouse में बात करें तो Required Seed Bed होनी चाहिए उसके लिए उसके बाद में Disinfected Media का हम Use करेंगे Greenhouse परपस के लिए अगर हम Use कर रहे है चाहिए वो Coco Fit हो या फिर Spagnum Mask का जो भी Use कर रहे है वही सेम Drip Irigation System एक Layout में होना चाहिए और जो भी Seed Materials या फिर Seedlings को Use कर रहे हैं उनको Pre-Treat करना चाहिए ताकि किसी भी Disease का Infestation जो है वो Plant में ना देखने को मिले